जय Hind friends, welcome to my official YouTube channel study material A to Z Navy Mumbai group C recruitment 2022। दोस्तों बड़ी बफर भर्ती है आप सभी के लिए। ऑफलाइन फॉर्म आपके दोस्तों रहने वाले हैं और नई वैकेंसी के बारे में काफ़ी सारे कैंडिडेट के जो डाउट हैं वो क्लियर किए जाएंगे। साथ में क्या केवल दसवीं पास कैंडिडेट भर्ती के लिए एलिजिबल हैं या फिर आपके जो कि बहुत ज़्यादा डाउट थे, क्या एम्प्लॉय कैंडिडेट ही इस फॉर्म को भरेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म कहां से डाउनलोड करना है, पूरी जानकारी एक एक दोस्तों दी जाएगी। वीडियो कंप्लीट देख लीजिएगा, आपको हर जानकारी वीडियो में मिल जाएगी। तो दोस्तों भर्ती के बारे में कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर दी जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रख लीजिएगा, क्योंकि कई बार भर्तियां आप मिस कर जाते हैं और ये भर्ती आपको समय पे नहीं मिल पाती हैं। तो आप समय पे बिल्कुल ऑथेंटिक और रियल इन्फॉर्मेशन के लिए जुड़ जाइएगा चैनल पे। सो गाइज ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जहां पे आपको नोटिफिकेशन पीडीएफ जो भी आपकी नई रिक्रूटमेंट आती है सबसे पहले आपको अपडेट कर दी जाती है। और यहाँ पे आपके लिए जो भी इम्पोर्टेंट जो भी वीडियो रहती है वो भी साथ में यहाँ पे आपको टैग के साथ दोस्तों यहाँ पे मिल जाती है। और आपका ऑफलाइन रिजल्ट जारी किया जाता है वो भी मिल जाता है। और यहाँ पे आपके लिए सिक्योर दोस्तों यहाँ पे आपके लिए एक टेलीग्राम ग्रुप भी बनाया गया है जिसमें आप आपका डाउट जो कि क्लियर कर सकते हैं। तो ये भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इन सभी का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप सभी को प्रोवाइड करवा दिए हैं, तो सभी जुड़ जाइएगा। सो गाइज यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन के बारे में पहले बता चुका हूँ, एप्लीकेशन फॉर्म आपको दिखा देते हैं पहले कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म कैसे रहेगा। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म रहने वाला है जिसको एक बार देखेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में भी डिस्कस करेंगे आपको, जो कि यहाँ पे कब भेजना है, कब अप्लाई करना है। तो ये देख सकते हैं ये आपके लिए एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे नए कैंडिडेट भी आए होंगे, काफ़ी सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर ये तो आपकी यहाँ पे टेम्परेरी भर्ती है और ये एम्प्लॉय कैंडिडेट के लिए भर्ती है। तो ऐसा इन्होंने नहीं कहा है, इन्होंने क्या कहा है देख लीजिएगा, eligible defence employ to pay, यहाँ पे दोस्तों इंस्ट्रक्शन मेंशन चार पाँच, तो चार पाँच में तो कुछ ऐसा इंस्ट्रक्शन मेंशन किए हुए नहीं है, तो आप खुद देखोगे तो इसमें तो सिर्फ ये लिख रखा है, क्या लिख रखा है, क्या लिख रखा है देखिए कि साठ दिन का टाइम तो जो यहाँ पे, और इनके अलावा जो कैंडिडेट हैं जो कि यहाँ से बिलोंग करते हैं उनको यहाँ पे सड़सठ दिन का जो टाइम दिया जाएगा। तो यही चीज़ें मेंशन की गई है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो आपके अदर कैंडिडेट है उनको साठ दिन का, और एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में ये मैं आपको टेलीग्राम पे ऑलरेडी प्रोवाइड करवा चुका हूँ, तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में तो ये भर्ती आपकी आ चुकी है। अब यहाँ पे कौन कैंडिडेट एलिजिबल होगा वो चीज़ देख लो कि आपके किस क्या क्या आपकी योग्यता होनी चाहिए। और वैकेंसी पूरी बिल्कुल दोस्तों ऑथेंटिक नोटिफिकेशन है, कोई आपको यहाँ पे डरने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे एक बार देख लीजिए, ये देखिए, ये आपकी भर्ती है जो कि Fireman की सबसे अच्छी पोस्ट है और इसमें 120 और काफ़ी सारे कैंडिडेट की ये भी कमेंट थे कि सर इसके तो एडमिट कार्ड ही नहीं आते हैं, तो उसके बारे में भी बात कर लेंगे। वीडियो पूरा देखिएगा, सभी चीज़ें डिटेल से बता दी जाएगी ताकि कोई दिक्कत ना रहे। प्लेस ऑफ पोस्टिंग मुंबई रहेगी और इसमें भी आपके मुंबई में भी कई स्थान है, लोनावाला इसके अंदर भी एक स्थान पड़ता है। और ये आपकी सैलरी है और ग्रुप सी का रिक्रूटमेंट है। सबसे पहले यूट्यूब पे आपको बता के गया था, तो एक चीज़ तो ये हो गई, ये तो आपकी पोस्टें हो गई। अब हम बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो Fireman के लिए केवल दसवीं पास आपसे मांगी गई है और मुझे उम्मीद है कि आप जो Fireman को जो सबसे सारे कैंडिडेट भरेंगे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं Fireman के अंदर। और देखिए इसके अंदर तो पोस्टें ही बहुत ही कम हैं, लेकिन फिर भी आपकी दसवीं पास ही है, ये आपका एक नियम है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा केवल दसवीं पास और ये आपका फिजिकल रहने वाला है, ये चीज़ ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये आपका एक टेस्ट रहने वाला है जो कि बिल्कुल आपका एक टाइप की ये कह सकते हैं, ये स्किल टेस्ट ही है दोस्तों। तो उसके बाद यहाँ पे कि क्या आप दसवीं पास हैं अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों जिस प्रकार से नोटिफिकेशन में इन्होंने लिखा है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाला सीन नहीं है। यानी जो कैंडिडेट दसवीं पास है इसको अप्लाई कर सकता है। अब यहाँ पे आपके लिए जो भी है, मैंने ये चीज़ें पहले बता चुका हूँ कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, provisional appointment letter, document verification. यहाँ पे कंफ्यूज ये चीज़ का है आपको कि किस प्रकार से अप्लाई करना है, इस चीज़ को भी देखिए। ये आपका एड्रेस रहने वाला है, कंप्लीट एड्रेस। तो यहाँ पे आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने की वीडियो अगर आप चाहते हो तो वीडियो के कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा कि मैं अप्लाई करके वीडियो आपको बताऊं कौन कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है। मुझे थोड़ा सा अंदाज़ा रहे कि इतने सारे कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं तो मैं वीडियो लेके ज़रूर आऊँ। तो यहाँ पे देखिएगा आपके लिए जनरल इंस्ट्रक्शन मेंशन किए गए हैं इन। अच्छा, ये नोटिफिकेशन आपको मैं टेलीग्राम पे भी फॉरवर्ड कर दूंगा, एक बार फिर से कर दूंगा, क्योंकि मैंने नोटिफिकेशन ऑलरेडी प्रोवाइड करवाया था, लेकिन उसमें थोड़ा सा लोगो जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया हुआ था, तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के ये भी कमेंट थे। तो दोस्तों ये तो जो है यहाँ पे क्योंकि लोगो वगैरह तो लगाने ही पड़ते हैं, तो इस चीज़ को आप समझ सकते हैं। बट यहाँ पे मैं आपको एकदम जो हो आपका बिल्कुल ऑथेंटिक आपका जो नोटिफिकेशन है उसको थोड़ा सा अच्छे से क्लियर जो है आपको फ़ोटो जो सेंड कर दूंगा, तो उसको रीड आउट कर लेना। अब यहाँ पे आपके लिए जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं और उसके बाद ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया है।
तो ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म ऑलरेडी दिखा चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं आपकी जो कि जो सबसे ज़्यादा कि दसवीं का मैंने बता चुका हूँ कि भाई Fireman के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। अब जो सबसे बड़ा सवाल था कि सर क्या ये जॉब परमानेंट है, तो दोस्तों ये जॉब बिल्कुल परमानेंट है, लेकिन इसमें कहीं पर भी अगर ये टेम्परेरी जॉब होती तो इसमें लिखा जाता, कहीं पर भी नोटिफिकेशन के अंदर टेम्परेरी जॉब जो है आपका नहीं लिखा गया है। तो आप सभी के लिए दोस्तों ये एक बड़ी ही बिग अपॉर्चुनिटी है कि ये आपकी यहाँ पे जो कि बिल्कुल ऑथेंटिक और रियल जॉब है और आपके इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म आप सेंड कर सकते हैं। और एप्लीकेशन फॉर्म अगर जो कि मुझे भर के बताना है तो आप जो कमेंट कर दीजिएगा, मैं हमेशा ही आपको ऑफलाइन फॉर्म भर भर के बताता हूं और थोड़ा सा मैं भी फिर अच्छे से रीड आउट करके आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, क्योंकि ऐसे ही तो एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा जाता, बहुत अच्छे से सारी चीज़ें जानकर फिर ही भरा जाता है। अब रही बात आवेदन कब से करें, तो आवेदन भाई 26 फरवरी से आवेदन स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन क्या आप 26 फरवरी को अप्लाई करें? नहीं, 26 फरवरी तक आप जो कम से कम 2 या 3 दिन वेट करो, 2-3 दिन वेट करो, क्योंकि टाइम इसमें बहुत ज़्यादा है। मात्र 60 दिन का टाइम दिया गया है, मात्र 60 दिन, देख लीजिए काफ़ी ज़्यादा टाइम है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आपको जो काफ़ी समय है तो आप कम से कम 5-6 दिन, 7-8 दिन क्योंकि वेट करें, ठीक है। मैं भी वीडियो भी थोड़ा जो लेट ही लेके आऊँगा, बट थोड़ा जल्दी भी करेंगे। अब रही बात कि सर एडमिट कार्ड नहीं आते, तो एडमिट कार्ड की भाई इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि सही बात है कोस्ट गार्ड जिस प्रकार से करती है वैसा ही यहाँ पे भी हो सकता है ऐसा। बट ये मत सोच के कि भाई क्या यहाँ पे आपके लाखों रुपए खर्च हो रहे हैं, फीस लग रही है, कुछ तो नहीं लग रहा ना, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आप अप्लाई कर दो, क्या पता आपका एडमिट कार्ड आ जाए। थोड़ा सा मुश्किल होता है नेवी के अंदर एडमिट कार्ड आने, बट फिर भी अब की बार तो कैंडिडेट के, कोस्ट गार्ड के कैंडिडेट के भी एडमिट कार्ड आए थे, शायद मैंने ग्रुप में आपको डाला भी था टेलीग्राम पे। सो बस गाइज यही आपके लिए अपडेट थी। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ इसी प्रकार। दासु जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।